दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बीपीएससी में राष्ट्रीय भारतीय आंदोलन, ये जो भारतीय आंदोलन से जो प्रश्न आना है, स्वतंत्रता आंदोलन से, तो किस प्रकार के प्रश्न जो है अभी आपकी तीन परीक्षाएँ जो है परीक्षाएँ जो है हो चुकी है, यानी कि हेडमास्टर की परीक्षा हो चुकी है। इसके अलावा बात करें तो कक्षा नौ और दस की हो चुकी है, नौ और दस की सभी विषयों की परीक्षा हो चुकी है। तो इन इसके अलावा तीसरी जो परीक्षा थी वो थी संगीत की, ठीक है, म्यूजिक। तो ये तीन परीक्षाएँ हो चुकी है और इन तीन परीक्षाओं में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इससे किस प्रकार के प्रश्न जो है पूछे गए थे, इन पर मैं चर्चा करूँगी। तो पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को करंट अफेयर से, यानी कि अभी इन तीन परीक्षाओं में करंट अफेयर से किस प्रकार के प्रश्न जो है पूछे गए थे वो मैंने चर्चा कर दी थी। आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक लगा दूँगी, तो आप वहाँ से भी उस वीडियोस को देख लीजिए कि करंट अफेयर से किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे। और आज हम चर्चा करेंगे कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से किस प्रकार के प्रश्न जो है आ रहे हैं। तो चलिए, यहाँ प्रश्न है, महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु कौन थे? तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो यहाँ ऑप्शन आ जाएगा इनमें से कोई नहीं। जो भी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं है, यानी कि दादा भाई नौरोजी, एम जी रानाडे और सुरेंद्रनाथ बनर्जी, इनमें से कोई भी नहीं है, बल्कि इनके राजनीतिक गुरु हैं गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। तो यहाँ पे आप नाम, नाम नोट डाउन कर सकते हैं, गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, ये इसका सही उत्तर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, चंपारण आने के लिए किसने गांधी जी को राजी करने के लिए निर्णय लिया था? तो इसमें से ऑप्शन आ जाएगा राजकुमार शुक्ला ने जो है इनको चंपारण आने के लिए राजी किया था। फिर यहाँ पे अगला प्रश्न है, लखनऊ समझौता हुआ था, तो इसका हमें प्रकाशन वर्ष बताना है कि ये कब हुआ था। तो ये हुआ था 1916 ईस्वी में, ठीक है। तो इस प्रकार का कोई एक्ट हुआ हो तो उन सभी को आप याद कर लीजिए कि ये कब हुआ था। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि असहयोग आंदोलन को निलंबित किया गया था, तो इसको निलंबित कब किया गया था? तो वो है इसका ऑप्शन बी 1922 ईस्वी में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का आरंभ किसने किया था? तो ये करने वाले थे विलियम जॉन्स। ऑप्शन सी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है 1912 में पटना में होने वाले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे आर एन मुधोलकर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है 1942 में आंदोलन में लोगों ने सियाराम सिंह की अगुवाई में कहाँ पर राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की घोषणा की थी? तो ये जो घोषणा हुई थी वो थी भागलपुर में, ठीक है। नेक्स्ट है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान ब्रिटिश सेना के किस सेनापति को कुंवर सिंह के विरुद्ध भेजा गया था? तो यहाँ पर इसका उत्तर आ जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन ई जो है इसका उत्तर है। तो यहाँ पर इन तीनों में से कोई भी नहीं है, तो यहाँ पर इसका सही उत्तर क्या होगा? तो देखिए इसका सही उत्तर होगा वो भी आपको पता होना चाहिए। तो इसका उत्तर है कैप्टन डूनबर। तो कैप्टन डूनबर जो है इसका सही उत्तर है। कैप्टन डूनबर को कुंवर सिंह के विरुद्ध जो है भेजा गया था। तो ये प्रश्न जो थे राष्ट्रीय आंदोलन में पूछे गए थे। चलिए और प्रश्नों को देखते हैं और किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे। तो चलिए यहाँ प्रश्न है निम्नलिखित में से किसने, ये प्रश्न जो है वो म्यूजिक एंड आर्ट्स में, म्यूजिक एंड आर्ट इसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं राष्ट्रीय भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन से वो प्रश्न है। तो चलिए देख लेते हैं, ये भी परीक्षा सात तारीख को ही हुई थी। तो निम्नलिखित में से किसने रानी लक्ष्मीबाई को ग्वालियर पर ग्वालियर पर अधिकार करने में सहायता की थी? तो वो था अफगान, ठीक है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह में इंडियन सिविल सर्विस पास करने वाले प्रथम भारतीय इनमें से कौन थे? तो वो थे option B Satyendra Thakur. Next question है किस समाज सुधारक को लोकहितवादी के नाम से पुकारते हैं? तो वो है सी एच देशमुख। क्या है इसका उत्तर? C H Deshmukh. Next है किस वर्ष मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना अलीगढ़ में की गई थी? तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा ई, इनमें से कोई नहीं। <clears throat> चलिए नेक्स्ट है तो नेक्स्ट प्रश्न है, हिंदू मेला किसने संगठित किया? तो ये संगठित करने वाले हैं नवगोपाल मित्र, ठीक है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, पटना कॉलेज कब स्थापित हुआ? तो ये हुआ था अठारह ईस्वी में। नेक्स्ट है, गदर पार्टी की स्थापना कहाँ पर हुई थी? तो ये हुई थी संयुक्त राज्य अमेरिका में। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो ये थी एनी बेसेंट, ठीक है। यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से ये सारे प्रश्न पूछे गए थे, इसमें तो कम ही पूछे गए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न जो कि 8 दिसंबर को हुआ था, उसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे, चलिए देखते हैं। तो यहाँ प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय सेना I N A, इसके संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक थे मोहन सिंह, ठीक है। नेक्स्ट है, ताना भगत आंदोलन किससे संबंधित था? तो ये संबंधित था दलित आंदोलन से, ठीक है। फिर यहाँ पर जो प्रश्न आता है वो ये है, ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। हम यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से प्रश्न देख रहे हैं, तो चलिए ये प्रश्न है। चलिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने पहली बार प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के रूप में वर्णित किया था? तो वो है वी डी सावरकर ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले हुई? तो इसमें सबसे पहले संथाल विद्रोह जो है सबसे पहले हुआ। नेक्स्ट है, बंकिम चंद्र चटर्जी का उपन्यास आनंद मठ में किस विद्रोह का उल्लेख देखने को मिलता है? तो इसमें सन्यासियों का जो विद्रोह है वो आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट है, प्रथम बार संघर्षों के तरीकों के रूप में स्वदेशी एवं बहिष्कार भारत में कब अपनाया गया? तो ये अपनाया गया था बंगाल विभाजन के समय, जिसमें स्वदेशी एवं बहिष्कार जो है इन सभी को अपनाया गया था कि स्वदेशी चीजें इस्तेमाल करनी है और जो बाहरी वस्तुएँ हैं उनका बहिष्कार करना है। चलिए नेक्स्ट है, 1922 में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे चितरंजन दास। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने किसने बिहार में किसानों की अगुवाई की? तो इसका सही उत्तर है स्वामी विद्यानंद ने। तो यहाँ पे असहयोग आंदोलन के दौरान किसने कि बिहार में किसानों की अगुवाई की थी? तो ये थे स्वामी विद्यानंद, ठीक है। नेक्स्ट है, 1817 में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की? तो ये करने वाले थे डेविड हेयर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, इनमें से किसने कहा था कि कांग्रेस का महल लड़खड़ा रहा है और भारत में रहते हुए मेरी एक बड़ी महत्वाकांक्षा है यह है कि मैं शांति के साथ इसे मरने में सहयोग दे सकूं। तो ये कहने वाले थे लॉर्ड कर्जन। तो ये था संपूर्ण प्रश्न जो कि भारतीय राष्ट्र आंदोलन से सात और आठ तारीख को पूछा गया था। और नेक्स्ट जो आज के प्रश्न होंगे वो भी मैं आपको इसी प्रकार से वीडियोस के माध्यम से शेयर करती रहूँगी। तो बिहार के पेपर से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए, ताकि यहाँ पर जो भी बिहार की अपडेट्स या फिर बीपीएससी से संबंधित जो भी चीज़ें आएंगी मैं आप सभी को अपने चैनल के माध्यम से बताती रहूँगी। धन्यवाद।